आज सुप्रीम कोट की साज जजों की बेंच ने बहुत आतिहासिक फंसला दिया है और साज जजों ने एकमत होके कहा है कि सांसदों और विधायकों के द्वारा पैसा लेके सवाल पूछना पैसा लेके भासर देना और पैसा लेके राजसभा के चुनाओं में ओड़ देना या लोगसभा में पैसा लेकर ओड़ देना ये पूरी तरीके से भरष्टाचार माना जाएगा करॉप्शन का केस माना जाएगा और ब्राइबरी के अंतरगत इसमें मुकदमा दर्ज होगा मामला पहले भी आ चुका है जब नरसिमराओ सरकार अलपत में थी उस समय नोटों की गड़्डियां लहराई गई थी और वो मुकदमा सुप्रीम कोड तक आया लेकिन उस समय सुप्रीम कोड में जब 5 जजों में से 3 जजों नहीं ये कहा कि चूकिस जो नोटों की गड़िया लहराई गई है जो कैस हुआ है कैस का लेंदेन हुआ है ओटिंग के लिए वो पारलियामेंट में हुआ है इसलिए ऐसे लोगों खिलाब मुकदमा नहीं चलेगा उस समय भी दो जजों ने कहा था कि नहीं नोटों अगर पैसा लेंदेन हुआ है चाहे वो संसद में हुआ या विरहान सभा में मुकदमा चलना चाहिए लेकिन दो जजज कम हुए माइनाटी थे तीन जजज मेजॉर्टी थे तो उसके बाद से आज सक लग जितने भी ऐसे केस आए कभी भी संसद विदायक के खिलाब मुकदमा दर्ज नहीं हुआ अब आज साथ जजों की बेंच ने एकमत से कह दिया है कि कोई भी संसद अगर पैसा लेके सवाल पूछता है संसद में पैसा लेके संसद में या पैसा लेके संसद में ओटिंग करता है तो उसको कोई immunity नहीं रहेगी, कोई विशेसादिकार नहीं रहेगा, उसके खिलाब मुकदमा चलेगा, इसी तरीके से कोई विधायक पैसा लेके सवाल पूछेगा, पैसा लेके राजसभा में ओटिंग करेगा, पैसा लेके विधान सभा में ओटिंग करेगा, या पैसा लेक की जो immunity है उसके लिए Supreme Court ने कहा है कि जो संविधान में सांसद और विधायक विशेसाधिकार दिया हुआ है वो अच्छी speech देने के लिए बंद दिया हुआ है वो free speech के लिए दिया हुआ है वो संसद और विधान समा में जनहित के मुद्धे उठाने के लिए दिया हुआ है वो भषटा-चार करने के लिए नहीं दिया हुआ है लेकिन उस संविधान के प्रावधान का जो उनको विशेसाधिकार दिया हुआ था उसका अभी तक गलत criminal case नहीं शुरू हुआ, महुआ मित्रा के खिलाब bribery वाला मुकद्मा दर्ज नहीं हुआ, अब इस फ्वैंसले के बाद महुआ मुत्रा के खिलाब bribery का मुकद्मा भी चलेगा, या सीता सोरेन, जो सीबू सोरेन के परिवार की थी, जो ये सुप्रीम का जो मुकदमा है उसमें विसेसाधिकार का जो उनकी ढाल थी वो अब खतम हो चुकी है मेरा ये मानना है कि लोग तंत्र के लिए बहुत अच्छा हुआ है सुप्रीम कोट नी ये भी कहा है कि MLMP के द्वारा पैसा लेना ये और अच्छी बात है कि सांसोदों विधायकों के लिए पूरे देश में MLMP कोट बनी हुई है चलता नहीं था इस था इस फ्टारे के बाद ब्राइबरी का केस भी चलेगा और ब्राइबरी का केस भी MLMB कोर्ट में ट्रांसफर हो जाएगा तो साल भर के अंदर इसका भी फैंसला होना सुरू हो जाएगा मुझे पुरा विश्वास है आने वाले टाइम में सांसद और विधायक पैसा लेके सवाल पूछने पैसा लेके सवीज देने और पैसा लेके ओटिंग करने से पहले सौ बार सोचेंगे क्योंकि अब सुप्रीम कोट ने उनके खिलाब मुकदमे का रास्ता खोल दिया है